पिछले एक साल से समंदर में खौफ बरपाए हूती ने अपनी ताकत में बेताहाशा इजाफा किया है चाहे वो मिसाइल हों ड्रोन्स हों या फिर समूत्री ड्रोन्स आज हूती के तरकश में मौडर्न टेकनोलोजी से लेस हर वो हत्यार है जो अमेरिका और ब्रिटेन जैसे देशों के लिए भी बड़ा सिर्दर्द बने हुए है भूती अपनी लंबी दूरी की मिसाइलों और ड्रोन्स की बदूलत इसराइल के भीतर तेल अविव तक मार करने में सक्षम है तो वहीं लाल सागर से लेकर हिंद महा सागर में भी उसकी पहुँच से इसराइल या उस से सम्बंधित कोई भी जहाज अब दूर नहीं है और इसी ताकत के दम पर भूती ने लान सागर में सेकड़ो जहाजों पर हमलों के साथ साथ दो जहाजों को समंदर में डुबो दिया है और एक पर उसके लड़ाकों ने कबज़ा किया हुआ है और इनी हमलों की कड़ी में हूती ने अवेक और बड़ा हमला किया है दरसल हूती ने एक लाइबेरिया के ज़ंडे वाले रासाइनिक टैंकर पर मिसाइलों से हमला किया है ये जहास लाल सागर में पूरवी अफरीका के तट से गुजर रहा था जिस पर हूती के लड़ाकों ने एक मिसाइल से हमला किया जिस से जहास शतिग्रस्थ हो गया है बाद में कम से कम दो और मिसाइल जो हूती नियंतरित होदेदा बंदरगा से दागी गई थी जहास के आसपास पानी में गिरी बिटिश समूत्री एजनसी ने कहा कि यमन के हूती विद्रोहियों के द्वारा महीनों से चले आ रहे हमलों के क्रम में लाल सागर में एक जहास पर एक अग्याद मिसाइल आटकराई यमन के हूती विद्रोहियों द्वारा जहाज को निशाना बना कर कई संदिक्ध हमले किये गए बिटिश नौसेना द्वारा संचालित युनाइटिट किंग्डम मैरिटाइम प्रेड आपरेशन्स यानी UKMTO ने कहा कि जहाज के मालिक ने अग्यात प्रक्षेप की चपेट में आने की रिपोर्ट दी है और जहाज को नुकसान हुआ है वो याग लगने या हताहत होने की सूचना अभी तक नहीं है हाला कि हूती ने अभी इस हमले की कोई जिम्मेदारी नहीं ली है लेकिन 7 अक्तूबर 2023 में गाजा में युद शुरू होने के बाद से ही हूती विद्रोहियों ने मिसाइलों और ड्रोन से करीब 80 से ज्यादा व्यापारिक जहाजों को निशाना बनाया है इन हमलों में एक जहाज को जब्त कर लिया गया है और दो को डुबो दिया गया है जिसमें चार नाविकों की मौत भी हो गई है हूती का कहना है कि जब तक गाजा में हमास के खिलाफ इसराइल के हमले बंद नहीं हो जाते तब तक इसराइल अमेरिका और बिटेन से जुड़े जहाजों को निशाना बनाते रहेंगे हाला कि हूती ने ऐसे कई जहाजों पर भी हमले किये है जिनका इसराइल अमेरिका या बिटेन से बहुत कम या कोई संबंध ही नहीं था हुआ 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 है